हेलो गाईज कैसे हैं आप सब आई होप सब अच्छे होंगे तो चलो आज मैं आपको अपने पार्क में लेके चलती हूँ जो जहां वहां का नाम है सुगदेव बाठी का तो आजो मैं आपको फ्लावर दिखाती हूँ कि दिखो कितने सुन्दर सुन्दर फ्लावर है कि बहुत ही सुन्दर न जा रहे हैं और आज मौसम भी बहुत अच्छा हुआ है बारिश तो होनी रही पर मौसम अच्छा हुआ है कि पूल की तरह लाल पीड़े रहांगी तो फ्लावर बहुत अच्छे लग रहे हैं हुआ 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 है अच्छे देखो कितना सुन्दर है यह बी कुछ तो मुर्जा भी गया है अच्छे इंद गर्मी बहुत जाता है ना आज मसम थंदा और यह देखो कितना सुन्दर लग रहे हैं वहां पर दख ली है हुआ हुआ है तो यह कि तूट गी होई है यह बहां पर बच्चे वीडियो बना रहे हैं बना रहे हैं वारी यह बखा रहे हैं इनको का के बखारा जाता है और सच्च में किसी किसी को आ भी जाता है खटे-खटे उते मैं खा की देखने था अब भी तो भी को टेश्के आँ कच्चे हैं यह पूल ले चोटा सा चोटा नहीं बहुत बड़ा बहुत बड़ा पूल ले यहां पर और इतनी बड़ी नदी जा रही है से निचे से हैलो कि जाचे फूल है नहीं से तो यहां पर है बहुत सारी शेसे मैं दिखाते हूं आपको बहुत बाग ही गई तब तक पानी ला दियन ने सारा एरे दिखाएंद देडि़ी पानी ला दियन उनने सारा यह रीदेख। यहां से भी रास्ता ने कि यहां का पानी पीने के लिए बहुत ही अच्छा है और ठंडा ठंडा पानी है कि यही बहुत है कि यहीं को कि यहीं है कि यहीं जे अपी है झाल झाल यहाँ पे जो है सुख देव देवताजी रहते हैं यह शिरिकाल भैर्व का मंदिर है यह हमारे सुख देव देवताजी है यह शिप्लिंग यह शिप्लिंग है हनुमान भगवान जी और यह और यह जो गुफा है अंदर यह अंदर गुफा है यहां से मैंने ऐसा सुनाया है कि यहां से जो है शॉटकट हरिद्वार के लिए रास्ता है और यह जो गुफा है अंदर यहां से मैंने ऐसा सुनाया कि यहां से जो है शॉटकट हरिद्वार के लिए रास्ता है हां यहां से हरिद्वार के लिए रास्ता पहले जो है यहीं से हरिद्वार के लिए जाया करते थे ऐसा सुनाया मैंने भी अंदर तो नही जाओंगी यह बी और ये भी है अंदर गुफा है तो चलिए गाईज आपको मेरी वीडियो कैसी लगी प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब जुरूर करें और आप लोग ऐसे ही स्पोर्ट करते रही है चलो गाईज वाई पाई